नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब लोग। मेरा नाम दीपक कुमार और मैं आपको अपने चैनल D K fun and knowledge में बहुत बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों। दोस्तों आज की video में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Mobile में सॉफ्टवेयर जब आता है आपके Mobile में तो आप उसे कैसे पता लगा सकते हैं। और मैं एक चीज़ और आपको बताऊंगा दोस्तों, Update से जुड़ी कुछ बातें, जानकारी जो कि video के लास्ट में बताऊंगा दोस्तों। तो इस video को आप शुरू से लास्ट तक देखिएगा दोस्तों। तो जल्द दोस्तों लेट ना करते हुए video को स्टार्ट करते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए D K fun and knowledge channel को और बगल की घंटे को भी दबाइए ताकि आपको video की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।
तो सबसे पहले मैं आपको आपको दिखाना चाहूँगा दोस्तों, ये मेरा सैमसंग का मैंने अभी न्यू फ़ोन ख़रीदा है, सैमसंग एन फोर्टी टू। तो इसमें क्या है, अभी कुछ दिन पहले ही इसमें Update आया है, ठीक है। तो चलिए आपको क्या करना है, आपका कोई भी Mobile हो, ठीक है, इसी Mobile की मैं बात करनी कर रहा हूँ, आपका कोई भी Mobile हो, आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको इस तरीके से नीचे चले जाना है, ठीक है दोस्तों। नीचे जाओगे, ठीक है, तो जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे मेरा Software update का ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा होगा दोस्तों, ठीक है। तो इसमें ये आपको नोटिफिकेशन ये इस तरह का आपके Mobile में रहेगा दोस्तों, जिसके ज़रिए आप जान सकते हैं कि आपके Mobile में Software update आया है। तो चलिए इसे ओपन करते हैं। तो जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे लिखा है डाउनलोड एंड इंस्टॉल, ठीक है। तो इसको आपको क्लिक करना है। इसको आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देगा दोस्तों डाउनलोड करने का। मैंने इसे पहले से ही डाउनलोड कर लिया है ताकि video बनाने में लेट ना हो तो इसको। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप, ये लगभग एक हज़ार छब्बीस एम बी का है ये, ठीक है। तो इतना आपको में डाटा होना चाहिए इसको इंस्टॉल करने के लिए। तो इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। मैंने इसे डाउनलोड करके रखा है, खाली इंस्टॉल करना बाकी है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे जब आप इसका Software update करेंगे तो Mobile किस तरीके से आपका होगा और ये ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा दोस्तों। तो इससे क्या है, आपको घबराना नहीं है। क्या है, कई लोग होते हैं कि अरे यार मेरा Mobile बंद हो गया और उसको क्या है बीच में Mobile को चालू करने की कोशिश करते हैं और भी करने की कोशिश करते हैं। तो वैसा कुछ आपको नहीं करना है दोस्तों, ठीक है। आपको क्या करना है कि आपको इसको पूरी तरीके से इंस्टॉल होने देना है। जब तक Mobile ऑटोमेटिक ऑफ या होकर ऑन नहीं हो जाता तब तक आपको Mobile को कुछ नहीं करना है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे ये Update होता है Mobile, पूरा प्रोसेस आपको दिखाता हूँ। और इसको आपको अपने Mobile में करना है, बिल्कुल भी आपको घबराना नहीं है। कई लोग Mobile update से बहुत घबरा जाते हैं कि हमारा photo delete हो जाएगा, नंबर डिलीट हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा दोस्तों। तो चलिए मैं इसे आपको दिखाता हूँ इंस्टॉल करके। तो यहाँ पे मैं इंस्टॉल now पर क्लिक कर देता हूँ। ये पूरी तरीके से डाउनलोड हो चुका है। अब मुझे खाली अपने Mobile को Update करना है। जैसे हम इंस्टॉल बटन पर दबाऊँगा ये Update होने लगेगा दोस्तों। तो ये मैंने इंस्टॉल बटन पर दबाया और यहाँ पे देख रहे हैं प्रोसेस दिखा रहा है दोस्तों।
ये आप देख सकते हैं एंड्रॉयड Update ये होने लगा है। और इसके लिए एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ दोस्त, दोस्तों कि आपके Mobile में इंटरनेट कनेक्शन होगा तभी इसको आप डाउनलोड कर पाएंगे। और कम से कम डाउनलोड होने के बाद जब आप इसे इंस्टॉल करते हैं तो कम से कम पचास परसेंट बैटरी आपके Mobile में रहना चाहिए दोस्तों। ये देखिए हमारा Mobile ऑटोमेटिक बंद हो गया था। अब ये जो सिस्टम है ये आप देख रहे हैं, ये इंस्टॉल होना इसमें चालू हो रहा है। इसमें जो सॉफ्टवेयर है वो डला रहा है। तो एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि इसमें होता क्या है इस Software update करने से। इसमें क्या है दोस्तों, जब भी किसी भी कंपनी के आप फ़ोन यूज करते हैं तो उस कंपनी में जब उस Mobile में अगर कुछ न्यू फीचर डालना चाहती है, नया फीचर कुछ भी डालना चाहती है, तो Update के द्वारा ही डालती है। तो अक्सर होता क्या है कि आप लोग अपने Mobile को Update नहीं करते हैं दोस्तों, जिसके कारण आपका Mobile बहुत स्लो काम करता है और काफ़ी चीज़ों को सपोर्ट नहीं कर पाता है। यही गलती अक्सर लोग करते हैं, ठीक है। तो इसे जल्दी से हम इंस्टॉल करने देते हैं। तो दोस्तों अब देख रहे हैं कि ये लगभग चौरानवे परसेंट कंप्लीट हो चुका है और कुछ ही टाइम में पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो जब तक ये होता है दोस्तों, आपको अपने Mobile को बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं करना है, मतलब उसे कुछ भी आपको नहीं करना है, इसको आपको ऐसे ही रहने देना है। ये ऑटोमेटिक हर चीज़ अपने आप ही हो जाता है दोस्तों, ठीक है। आप देख रहे हैं स्विच आप फिर से खोल रहा है ऑटोमेटिक से। Update कीजिए दोस्तों। अब ये देखिए, ये इसमें जो सॉफ्टवेयर है इसमें आपको दिखा दूं, ये देखिए ये इसमें से Upgrade हो रहा है फ़ोन। ये देखिए दोस्तों, आप देख रहे हैं जो हमारा Mobile है वो Update हो चुका है दोस्तों, ठीक है। हमारा Mobile जो है वो अब Update हो चुका है दोस्तों। तो चलिए इसे ओपन करके देखते हैं जी। अब इसमें जो हमारा Mobile है वो पूरी तरीके से Update हो चुका है दोस्तों। आप देख रहे हैं ये Mobile पूरी तरीके से Update हो चुका है। अब इसमें हो सकता है कोई ऐसी बहुत ऐसी चीज़ें हों जो आपके नए नए फीचर्स आपके Mobile में ऐड हुए होंगे दोस्तों, ये हो सकता है। ये अभी पूरा फिनिशिंग थोड़ा सा बचा हुआ है, यहाँ पे देख रहे हैं। ये पूरा फिनिशिंग जब पूरा हो जाएगा तो Update हो जाएगा दोस्तों। जैसे कि दोस्तों मैंने जब इस Mobile को न्यू ख़रीदा था तो यहाँ पे यहाँ पे देख मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे जो आप स्क्रीन रिकॉर्डर का ऑप्शन देख रहे हैं ये इस फ़ोन में नहीं था और बहुत ऐसे फीचर्स थे जो इस फ़ोन में नहीं थे दोस्तों। लेकिन जैसे मैंने इसे Update किया दोस्तों, ये स्क्रीन रिकॉर्डर का ऑप्शन भी आ गया, नए फीचर्स इसमें ऐड हो गए दोस्तों Mobile update के द्वारा। तो आप इस तरीके से अपने Mobile को हमेशा टाइम टू टाइम Update करते रहेंगे दोस्तों, तो आपके Mobile भी हमेशा सही चलेगा और जो है कि नए नए फीचर उसमें ऐड होते रहेंगे दोस्तों। आशा करता हूँ ये video आपको पसंद आई होगी और आप समझ गए होंगे कि Mobile को कैसे Update कर रहे हैं और क्यों ज़रूरी होता है Mobile update. Update से जुड़ी हुई video अगर आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल में आई बटन में जाके आप देख सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मैं video का लिंक दे दूंगा, वहाँ video को आप देख पाएंगे दोस्तों। आप यहाँ पे देख रहे हैं Software update update हो चुका है हमारा Mobile पूरी तरीके से। तो इस तरीके से आपको Update करना है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए इस video को यहीं ख़त्म करते हैं, फिर मिलेंगे किसी नई नई जानकारी के साथ। आपका कोई भी सवाल हो आप कमेंट बॉक्स में पूछें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।